Thank you for watching this video. आज मैं आपको एक बहुत ही शानदार स्ट्रक्चर समझाने जा रहा हूँ। English को बोलने के लिए मैंने पहले भी आपसे कहा कि आप उसके सेंटेंस को, भाव को समझें, उसकी वर्ड्स की मीनिंग में ना जाएं। जैसे मैं आपसे कहूँ कि मैं बनाना खाना चाहता हूँ, मैं केला खाना चाहता हूँ, तो इसका English क्या बोलेंगे आप? I want to buy a banana, I want to eat banana. Present indefinite है क्या? यहीं पर हम हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स गलती कर जाते हैं। मैं आपको जो एक स्ट्रक्चर बताऊंगा, उस एक स्ट्रक्चर से आप प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों प्रकार के वाक्य बड़े आसानी से बोल पाएंगे। ये स्ट्रक्चर है Would like to. मैं केला खाना चाहता हूँ, तो I would like to eat banana. मैं केला खाना चाहूँगा, I would like to eat banana. दोनों में सेम सेंटेंस रहेगा। ये Would like to एक बहुत ही कमाल का स्ट्रक्चर। आप अपनी बात को ज़्यादा polite में, ज़्यादा विनम्रता के साथ बोलना है, वहाँ पर भी would like to use कर सकते हैं। आप टिकट काउंटर में जाते हैं और सीधे बोलते हैं कि I want to buy a ticket. ये सेल्फिश और एक एरोगेंट अप्रोच दिखाता है। इसके बदले में आपको बोलना चाहिए I would like to buy a ticket please. This is more polite and more genuine approach. So ये जो एग्जाम्पल देखा आपने, इससे एक चीज़ समझ में आई कि Would like to का प्रयोग ज़्यादा एडवांस वे में, ज़्यादा polite way में बोलने के लिए, और दूसरा हमारी कोई विश हो, हमारा कोई Plan हो, उसको करने में काम आता है। एक दूसरा स्ट्रक्चर लिखते हैं, दूसरा सेंटेंस लेते हैं। I would like to go London next week. मैं अगले हफ्ते लंदन जाना चाहता हूँ या कि जाना चाहूँगा। दोनों पर सेम सेंटेंस रहेगा। मैंने पहले भी बोला, प्रेजेंट हो या कि फ्यूचर हो, दोनों पर सेंटेंस का स्ट्रक्चर यही रहेगा, Would like to. आप अपने सेंटेंस में ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा ब्यूटी लाने के लिए इस स्ट्रक्चर का प्रयोग करें। I would like to shoot a new video. मैं एक नया वीडियो शूट करना चाहता हूँ। मैं वीडियो को एडिट करना चाहूँगा। I would like to edit video. Would like to, structure same रहेगा। इस स्ट्रक्चर की एक खासियत और है, सब्जेक्ट कोई भी पर्सन हो, सिंगुलर हो, प्लूरल हो, थर्ड पर्सन हो, कोई भी हो, सेंटेंस स्ट्रक्चर सेम रहेगा। सब्जेक्ट, इसके बाद Would like to, और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हर बार आएगा।
इस सेंटेंस में, इस स्ट्रक्चर में एक बात और है, आप जीरंड फॉर्म भी use कर सकते हैं। They don't like, they wouldn't like to living there. So would में और लिविंग भी use कर सकते हैं। I wouldn't like swimming there, gerund form में भी use कर सकते हैं। और सबसे बढ़ करके ये इसका स्ट्रक्चर जो है सेम रहेगा, I would like to. So I would like to watch this video because this video is giving a ample information that is necessary for spoken English. I would like to shoot another video. So आप एक कमेंट में करके एक बताएं कि what you would like to watch next video, और एक सेंटेंस would like to पर बना करके आप कमेंट में बताएं। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।